एक आतंकी क्या मरा, कश्मीर के पत्थरबाज बिलबिला उठे। आतंकियों के मारे जाने के बाद आई ये तस्वीरें कश्मीर की हैं। जिन जवानों पर फूल बरसाने चाहिए उन पर पत्थर बरसा रहे ये लोग कश्मीरी हैं। आतंकी Riyaz Naikoo के मारे जाने के बाद की सूरत हाल बयां करती ये तस्वीर तो नई है, लेकिन तस्वीरों में दिख रहे इन लोगों का आतंकियों से प्रेम पुराना है। ये वो लोग हैं जो हमेशा से आतंकियों के मददगार रहे हैं, जो हमेशा से कश्मीर में पनप रहे आतंक के हिस्सेदार रहे हैं। कश्मीर में भारतीय सेना और सुरक्षा बलों पर पत्थरबाजी की घटना आम रही है। घटना में जब भी कोई बड़ा आतंकी मारा जाता है तो पत्थरबाज चंद रुपयों के लालच में सुरक्षा बलों पर पत्थर ताने दिखे होते हैं। तो ये पत्थरबाज चंद रुपयों के लालच में सुरक्षा बलों पर पत्थर ताने दिख जाते हैं और जब भी सुरक्षा बलों ने इनके खिलाफ कोई कार्रवाई करने की सोची तो मानवाधिकार का झंडा लिए देश के ही कुछ चुनिंदा लोग उनके समर्थन में खड़े हो जाते हैं और सुरक्षा बलों को असहाय करने की कोशिश में जुट जाते हैं। अब जब सुरक्षा बलों को निशाना बनाया जा रहा है तब वो हमेशा की तरह मौन है। अब ना ही वो इंसानियत की दुहाई देंगे और ना ही मानवाधिकार की। ये तस्वीरें कश्मीर की वो स्थिति बयां कर रही हैं जो आतंकियों के लिए सुकून भरी हो सकती है, लेकिन अमन पसंद लोगों के लिए बिल्कुल नहीं। ये तस्वीरें घाटी में हो रहे विकास की खिलाफत करती नजर आ रही हैं। तस्वीरों में दिख रहे लोग भले ही आतंकियों के समर्थक हों, लेकिन इनकी संख्या अब भी कश्मीर के ही शांतिप्रिय लोगों से कम है। इनका मंसूबा कुछ भी हो, लेकिन भारतीय सेना घाटी को आतंक मुक्त करने की जिस राह पर निकल पड़ी है, वहां Riyaz Naikoo जैसे कई आतंकियों का मारा जाना तय है। ब्यूरो रिपोर्ट, Bharat tak.